हे दोस्तों, आज का इस वीडियो में आपको बहुत ही वैल्यूएबल कंटेंट मिलने जा रहा है। इससे भी वैल्यूएबल कंटेंट आपको मिलता रहेगा हर रोज़ हर दिन टेलीग्राम पे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि वहाँ पर मोर देन टेन थाउजेंड जो भी IT companies के, सॉफ्टवेयर कंपनीज के एस्पिरेंट्स है वो ज्वाइंट है, जहाँ पर आपको हेल्प करेंगे कि प्लेसमेंट रिलेटेड डिस्कशन या आपके करियर रिलेटेड डिसीजंस के लिए। ओके, तो जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाओ। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि आपको wipro की MTech degree वैलिड है या नहीं है। लास्ट एंड में आपको वन वर्ड में बताऊंगा यस और नो। ओके, तो भाई सब कुछ डिटेल में मैं देखेंगे। मैं डायरेक्टली अगर यस और नो बता दिया तो आप मानेंगे नहीं, क्योंकि आप मानोगे प्रूफ्स, आप को चाहिए प्रूफ्स, तो प्रूफ्स देने की मैं ट्राई करूंगा। और दोस्तों ट्राई ही नहीं करूंगा कि आपको डेफिनेटली बता दूंगा कि भाई यही है और यही रियलिटी है, you have to accept this harsh reality. Okay, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देता हूँ, ये सारे चक्कर से बचने के लिए भाई आप क्या कीजिए, Unacademy Relevel Test दीजिए। यहाँ पर क्या होता है, कोई भी डिग्री मैटर नहीं करता, कोई भी जॉब एक्सपीरियंस मैटर नहीं करता, कोई भी रेज्यूमे मैटर नहीं करता, भाई मैटर करता है is that only your skill. अगर आपके पास स्किल है then you have to pursue your career in more than twelve I T domain, जहाँ पर आपको मिल जाएंगे business analytical test, data analytical test, software testing, blockchain developer और दोस्तों डिजिटल मार्केटिंग, उसके साथ साथ front end, back end, full stack, ऐसे बहुत सारे डोमेन है। जिस मन चाहे उस डोमेन में आप क्या कर सकते हो, आपका करियर परस्यू कर सकते हो। ये सब कुछ होने वाला है बस आपका एक ही टेस्ट से, वो भी टेस्ट फ्री होने वाला है। जब आप टेस्ट को क्लियर करोगे, इंटरव्यू को क्लियर करोगे, आपका टेक रोल के लिए मिनिमम पैकेज होने वाला है सिक्स एल पी ए। और दोस्तों ये सारा प्रोसेस में एक भी रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास स्किल्स है, टैलेंट है, then Unacademy Relevel will respect your talent and skills. Okay, video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके जल्दी से चेकआउट कर देना, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट के स्लॉट बहुत ही कम है। ओके, तो जैसे कि देख सकते हो भाई, आखिर ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा MTech degree होती क्या है। तो भाई MTech degree होती क्या है, भाई ये क्या बचपना सवाल है, हमको तो पता ही है MTech degree master of technology होती है, मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग जो भी होती है, एमएस आप जो भी कहते हो, भाई ये मिलता है ओनली इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को। लाइक जिसने इंजीनियरिंग किया है उनको मास्टर्स मिलता है, वो भी इंजीनियरिंग फील्ड में Mtech या एमई वो कर सकते हैं। लेकिन as per Indian education policy जो भी बैरियर है वो BCA वाले Mtech नहीं ले सकते, ये तो आपको पता ही है। लेकिन ये कंपनी वाले कैसे दे रहे हैं, वो क्या सीन है, सब कुछ हम इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। तो भाई वीडियो में कुछ भी कमेंट करने से पहले मैं आपको क्लियरली बता दे रहा हूँ, एक बार रिसर्च कीजिए, दो बार एक्सप्लोर कीजिए, तीसरी बार भाई जाके वो जो भी कोई ज्वाइन है कंपनी में, कोई ऑलरेडी wipro में फाइव ईयर का MTech degree उसने परस्यू किया है, उसको पूछ लीजिए जाके। आप क्या करते हो पता है, फ्रेशर को पूछते हो और आप आके कमेंट कर देते हो। भाई फ्रेशर्स को दूध के दूल्हे होते हैं, क्योंकि उनको स्टार्टिंग स्टार्टिंग में सिल्वर या गोल्ड के स्पून से फीडिंग होती रहती है, तो वो तो बताएंगे भाई अच्छा है यार, सब कुछ अच्छा है, यहाँ पर तो मस्त चल रहा है, भाई ये तो वो क्लियरली बता देंगे, आप वो आके मुझे बता देते हो। ओके भाई, पहले अगर कुछ भी ज़िंदगी का डिसीजन है भाई, ये जो भी wipro को ज्वाइन होते हो, wipro WILP का जो भी प्रोग्राम है वहाँ पर ज्वाइन होते हो ना, वो आपके ज़िंदगी का मेन टर्निंग पॉइंट होने वाला है। So you have to study क्या होने वाला है आगे आपके फ्यूचर के साथ। ओके, तो मैंने अभी बता दिया आपको ये wipro MTech होता क्या है या Mtech नॉर्मली होता क्या है।
तो भाई ये MTech degree Wipro आपको क्यों दे रहा है, क्यों दे रहा है? इसका मतलब है कि भाई क्लियरली Wipro छोड़ के आप जाना नहीं चाहिए। उसके साथ साथ आपको बॉन्ड, मतलब बॉन्ड क्या होता है पता है आपको, एक ही बैरियर में रखता है, आपको दूसरा कंपनी का थिंक करना ही नहीं है, आप स्विच नहीं करना चाहिए, इसीलिए Mtech दे रहा है। स्विच नहीं करना चाहिए मतलब अगर आप Wipro में वन ईयर करके स्विच करते हो तो हाई पैकेज मिलेगा, फाइव ईयर तक आप स्विच नहीं कर सकते हो एक बार अगर आप Wipro WILP ज्वाइन होते हो। तो यहाँ पर Mtech का क्या सीन आता है भाई, आप बॉन्ड में पैसे देकर भी अगर आप स्विच कर रहे हो, आप Mtech को ये रोक लेगा, भाई दो ईयर तक Mtech किया है फिर दो ईयर ही बचे हैं कर लेंगे भाई, क्या जाता है, आप Mtech के चक्कर में कर देते हो। लेकिन ये MTech degree कहाँ वैल्यू होने जा रही है भाई, MTech degree वैल्यू होने जा रही है is only on your marriage invitation card, क्योंकि फोर टू फाइव ईयर के एक्सपीरियंस के सामने MTech degree का कोई भी वैल्यू नहीं है। मैं क्लियरली आपको बता दे रहा हूँ अब भी, और एक बार बता दे रहा हूँ, four to five year experience के सामने ये MTech degree की कोई भी वैल्यू नहीं है, समझ गए। तो ये Wipro की MTech की डिग्री लेके आप जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं कर सकते जो MTech फ्रेशर वालों के लिए होती है। क्यों? क्योंकि भाई वहाँ पर कोई भी कंपनी का जॉब डिस्क्रिप्शन उठा लो, वहाँ पर नोट में, स्पेशल नोट में लिखा होता है कि only two years of MTech degree is valid. समझ में आ गया ना। लेकिन आपकी Wipro की MTech degree कितनी है, फोर इयर्स की है। ये भी बात समझ लो, क्योंकि कोई भी जॉब पोर्टल पे जाओ, कोई भी कहाँ पर भी जाओ, वहाँ पर क्लियरली मेंशन किया होता है कि भाई फाइव ईयर का टोटल आपका इंजीनियरिंग और मास्टर्स आना चाहिए, या BCA और एमसीए के साथ फाइव ईयर्स का ही होना चाहिए, तो या टू इयर्स का एमसीए होना चाहिए या थ्री ईयर का एमसीए होना चाहिए, क्लियरली उन्होंने मेंशन किया होता है। तो ये हो गई फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, भाई वहाँ पर Mtech के जो भी सर्टिफिकेट है उसके ऊपर तो कोई भी वैलिड not valid ऐसा कुछ भी नहीं लिखा होता, और कोई भी डिस्टेंस लर्निंग या कोई भी स्पॉन्सर डिग्री ऐसा कुछ भी लिखा नहीं होता। वो जैसे ही BITS pilani के नॉर्मल डिग्री मिलती है सेम टू सेम आपको वहाँ पर भी मिलने जा रही है। लेकिन भाई आपका एज क्राइटेरिया, आपका स्टार्टिंग का Mtech प्रोग्राम और एंड डेट तो मेंशन होता ही है वहाँ पर कि आपने फोर ईयर्स की MTech degree की है। ये हो गया सेकेंड पॉइंट। ओके भाई ये Mtech बस एक ही काम करता है, जो इनोसेंट को Mtech के नाम पे Wipro लूर कर रहा है, मतलब कम सैलरी में बहुत काम करवा रहा है। तो ये पहले के चार साल जो ही है Wipro के Mtech के, भाई यहाँ पर आपको ना आपको एम्प्लॉय करके कंसिडर किया जाएगा, ना आप एक Wipro के वैल्यूएबल असेट का कंसिडर किया जाएगा, क्योंकि पाँच साल तक आपको कोई भी बैंक लोन भी नहीं देने वाला। क्योंकि भाई सारे जितने भी IT industry में या कोई भी इंडस्ट्री में काम कर रहा है उसको एज ए एम्प्लॉय करके अगर मिल रहा है तो उसको लोन मिलता है बैंक के द्वारा। लेकिन यहाँ पर आपको रोल मिलने जा रहा है कौन सा, स्कॉलर ट्रेनिंग का रोल मिल रहा है। You are considered as a student only. आपको कोई भी बैंक में जाओ और बोल दो कि भाई मुझे लोन चाहिए क्योंकि मैं Wipro का एम्प्लॉय हूँ, नहीं मिलेगा, क्योंकि आप Wipro के एम्प्लॉय हो ही नहीं। जब तक आपकी MTech डिग्री खत्म नहीं होती, you are not considered as a Wipro के एम्प्लॉय। भाई I hope आपको इस वीडियो के द्वारा कुछ ना कुछ तो समझ में आ गया होगा। You are only a student, you are only a trainee, you are only a low wage worker, you are only a slave, you are only a normal जो भी काम करता रहता है वॉचमैन, उतना ही सैलरी आपको मिलता रहता है। तो भाई लेकिन आपको मिलता क्या है यहाँ पर भाई, नॉलेज इतना मिलता है ना, बहुत नॉलेज मिलता है। नॉलेज के साथ साथ ज़िंदगी झंड हो जाती है, वो भी मैं आपको क्लियरली बता दे रहा हूँ। This is a real experience, this is a reality and you have to accept कि wipro की MTech degree वैलिड है कि नहीं। एंड में मैं बस आपको यही बताऊँगा कि wipro की MTech degree वैलिड नहीं है। क्लियरली मैं बता दे रहा हूँ, ये वैलिड नहीं है, कहाँ पर भी आपको यूज़ नहीं आने वाली। आप वो पीस ऑफ पेपर होने वाला है, जस्ट आपको कुछ भी यूज़ नहीं होने वाला। Just I have to say this, this is not valid. भाई बस आपको समझ में आ गया होगा, मैं आपको और कुछ नहीं बताऊंगा, बस आज के लिए इतना ही। भाई अगर आप रेज्यूमे के लिए अप्लाई नहीं किया है, आपके पास एट ईयर्स बेस्ड रेज्यूमे नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। हम आपका रेज्यूमे बना रहे हैं ओनली फॉर 149 रुपीज़ में, एट ईयर्स बेस्ड रेज्यूमे बना रहे हैं। जल्दी से जाके अप्लाई कर दो, आपको एक अच्छा खासा रेज्यूमे मिलेगा। उसके साथ साथ हर एक कंपनी के लिए शॉर्टलिस्ट होगा, उसकी गारंटी भी हमारे थ्रू आपको मिलेगी। भाई दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।